हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम। तो हम हम इस वीडियो में जो है डिस्कस करने वाले हैं Wave Optics और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का जो क्वेश्चन बैंक है उसके सॉल्यूशंस आप लोग देखेंगे क्वेश्चन वाइज, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो लेट्स हैव अ लुक क्वेश्चन नंबर वन हमारे पास क्या है। तो दिस इज द क्वेश्चन जहां पे आपको दिया गया है कि the figure shows a Young's double slit experiment. दो स्लिट्स हैं जिनके बीच का सेपरेशन आपके पास ए है। तो it is observed that when a thin transparent sheet of thickness T and refractive index mu is put in front of one of the slits. तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं कि एक स्लिट के बीच में आपने क्या रख दिया, एक स्लिट के सामने एक शीट रख दी है, तो इसकी थिकनेस कितनी हमारे पास टी है। तो अभी क्या कह रहा है कि टी की वैल्यू पूछ रहा है आपसे, so that the central maxima gets shifted by distance equal to n fringe widths. तो अगर आप यहाँ पे एक शीट रख देते हैं तो डेल्टा एक्स कितना इंट्रोड्यूस होता है इससे, mu minus one into T. तो सेंट्रल मैक्सिमा क्या शिफ्ट होगा उसको हम y मान लेते हैं। तो y मान लेते हैं तो this will be equal to y d by d, delta x का वैल्यू ये आता है। तो y का वैल्यू क्या आ जाएगा हमारे पास, is equal to mu minus one into t into d by d. अभी आपसे कह रहा है कि this should be equal to n lambda, sorry n beta. Beta मतलब आ, हमारे पास इसका वैल्यू एन बीटा, बीटा मतलब फ्रिंज विड्थ, ठीक है। तो बीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा हमारे पास, lambda into d by small d. तो म्यू माइनस वन टी, अच्छा यहाँ पे स्मॉल डी आएगा नीचे, डी बाई डी, तो डी बाई डी से डी बाई डी कट जाएगा, टी का वैल्यू क्या आ जाएगा हमारे पास, n lambda divided by mu minus one. है कोई ऐसा ऑप्शन हमारे पास? बिल्कुल बी ऑप्शन यही है। तो सिंपल नॉर्मल सा वाई डी एस सी का कॉन्सेप्ट, आंसर बी दे रखा है, very good. Question number two, question number two भी आपका सेम रिपीट है। एक्चुअली ये सवाल जो है JEE Main में दो बार आया रखा है, तो वहां से आपको दिख, दिखाने के लिए कि क्या इसका आपके पास महत्व है सवाल का, इसलिए दो बार हमने भी रखा है। तो क्या कह रहा है, in Young's double experiment where thin film of thickness T, same question है, बस यहाँ पर यह है कि आपके पास सेंट्रल मैक्सिमा जो है it shifts by one fringe. तो पिछले सवाल में कुछ नहीं करना है, आपको n का वैल्यू वन पुट कर देना है। क्या करना है, n का वैल्यू वन। तो t का वैल्यू क्या था हमारे पास, n lambda by mu minus one. n one put करेंगे क्योंकि यहाँ पर बोल रखा है कि वन फ्रिंज विड्थ शिफ्ट होना है, तो lambda upon mu minus one आपको सॉल्यूशन दिखाई दे जाएगा। तो lambda upon mu minus one का मतलब हो गया हमारे पास बी ऑप्शन। क्लियर, इजी। चलिए next question number three. Third question क्या बोल रहा है, in a Young's double slit experiment let A and B be two slits, films of thickness TA and TB are refractive index mu and mu b, तो placed in front of A and B। तो यहाँ पे आपके पास दो स्लिट्स के सामने हमने दो शीट रख दी हैं। इसका आपके पास कैरेक्टराइजेशन क्या दिया हुआ है, mu A and T A, mu B and T B। तो क्या आएगा delta x, it will be is equal to mu A minus one into T A minus mu B minus one into T B. Path difference लेना है, इसलिए जो ए और बी का पाथ डिफरेंस जो ए अपने आप खुद लेकर के आता वो ये है, बी लेकर के आता वो ये है, दोनों के बीच में डिफरेंस चाहिए तो हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया है। तो यहाँ पे आपको क्या आ जाएगा, mu A T A minus T A minus mu B T B plus T B. तो ये actually mu A T A mu A mu B T B आपको बराबर दे रखा है, तो डेल्टा एक्स का वैल्यू क्या आ गया हमारे पास, T B minus T A. अब ये T B minus T A का वैल्यू पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि आपके पास टी बी और टी ए में कौन ज्यादा आपके पास है, किसकी थिकनेस ज्यादा दी हुई है। तो अगर आप यहां पर ध्यान से देखें, क्या ऐसा कोई ऑप्शन हमें बोल रखा है कि जो थिकनेस पर डिपेंडेंट हो? तो यहां पे आप देख पा रहे हैं कि if T B is greater than T A तो ऑप्शन बी, ऑप्शन बी मतलब it shift towards ए, है ना। तो T B minus T A में आपके पास, आपके पास अगर ये वैल्यू ज्यादा है तो it shift towards A, and if उल्टा है तो it shift towards B. तो थिकनेस डिपेंडेंट आपके पास ये वाला ऑप्शन है। शिफ्ट टुवर्ड्स ए का मतलब हो गया कि आपके पास सेंट्रल मैक्सिमा इधर की तरफ जा रहा है और शिफ्ट टुवर्ड्स बी का मतलब इधर की तरफ जा रहा है। क्लियर? ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि हमेशा, देखो not shift तो हो ही नहीं सकता क्योंकि जीरो है नहीं। Shift towards A, shift towards B, it is totally dependent on TB and TA, इसलिए हम यहाँ पे टीबी और टीए वाले ऑप्शन को एनालाइज कर रहे हैं। नेक्स्ट, अच्छा आंसर क्या है इसका आपके पास? डी है। हमारा आंसर क्या आ रहा था? डी आ रहा है, ठीक है। Next question number four. Question number four diffraction का एक पैटर्न आपको दिखा रखा है और आपसे डिस्टेंस एस की बात कर रहा है। इसको आप ऐसे कर लेगा डिस्टेंस एस, ठीक है। तो यहां पे आपको क्या दे रखा है कि ये सेंट्रल मैक्सिमा है, सेंट्रल मैक्सिमा के बाद ये हमारा फर्स्ट डार्क है तो फर्स्ट मिनिमा, और ये हमारे पास है, सॉरी सेंट्रल मैक्सिमा नहीं, फर्स्ट मिनिमा ये नहीं है, थोड़ा सा पैटर्न क्या है इन्वर्टेड हमें दिखाई दे रहा है, नेगेटिव टाइप फोटो दिखाई दे रही है। नेगेटिव मतलब काले का सफेद, सफेद का ब्लैक। तो एक्चुअली इसमें क्या है हमारे पास, ये फर्स्ट मिनिमा है और ये सेकंड मिनिमा है। सेंट्रल मैक्सिमा के बाद ये फर्स्ट मैक्सिमा और ये सेकंड मैक्सिमा। तो सेंट्रल मैक्सिमा या जो सेकंड आपके पास मिनिमा आता है, याद करिए एनसीईआरटी की थ्योरी को, इफ ए साइन थीटा की वैल्यू अगर आपके पास लैम्डा, टू लैम्डा या फिर एन लैम्डा रहती है, ए साइन थीटा मतलब path difference between the these two rays जो आपके पास स्लिट के एकदम एंड पे जाती है, राइट, ये आता है ना आपके पास ए साइन थीटा। तो ए साइन थीटा का value lambda, two lambda, three lambda इस तरह से जब रहता है तो आपको मिनिमा मिलता है, और जब ए साइन थीटा का वैल्यू आपके पास three lambda by two, five lambda by two और इस तरह से रहता है तो आपको मैक्सिमा मिलता है। तो हमें सेकंड मिनिमा चाहिए। सेकंड मिनिमा के लिए ए साइन थीटा का वैल्यू हमारे पास टू लैम्डा होता है, फर्स्ट के लिए होता है ए साइन थीटा बराबर लैम्डा फर्स्ट मिनिमा के लिए। तो स्मॉल थीटा के लिए सकते हैं ए इंटू थीटा बराबर टू लैम्डा, तो थीटा का वैल्यू कितना हो गया हमारे पास टू लैम्डा बाय ए। अब हमसे ये डिस्टेंस पूछ रहा है, डिस्टेंस मतलब कितना ऊपर शिफ्ट होगा। तो हमें ये पता है कि सेंट्रल मैक्सिमा से, सेंट्रल लाइन से ये एंगल है हमारे पास टू लैम्डा बाय ए, मुझे डिस्टेंस पूछ रहा है वाई, ये हो गया डी। तो टेन थीटा Is equal to Y by D, और स्मॉल एंगल के लिए टेंशन को थीटा पुट करेंगे, थीटा का वैल्यू आएगा टू लैम्डा बाय ए, तो वाई का वैल्यू हो जाएगा two lambda into D by A. क्या हमें सवाल में लैम्डा दिया हुआ है? बिल्कुल दिया हुआ है। विड्थ दी हुई है, ए यानी कि दिया हुआ है, डी भी दिया हुआ है, तो हम इसको पुट कर देते हैं। This will be equal to two into six hundred nanometre दे रखा है इंटू डी, डी क्या दे रखा है हमें? दो मीटर, और विड्थ ऑफ द स्लिट दे रखी है four into ten to the power minus four. तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे two into two into four, ये कैंसिल आउट हो गया, तो six hundred into ten to the power minus five metre, तो ये आंसर आपका आ जाएगा डी वन। सिक्स एक ही इसमें ऑप्शन में आ रहा है, एडजस्ट करेंगे पॉइंट जीरो जीरो सिक्स आ जाएगा आपका, ठीक है, डन ना। देख लीजिए फटाफट से, डिफ्रैक्शन का सवाल है, सिंपल एनसीईआरटी की थ्योरी जो आपको दे रखी होती है उसी को हमने यहाँ पे उठा के पुट कर दिया है। चलिए बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं अब। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या दे रखा है हमें? ओके, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का सवाल है ये। तो यहाँ पे आपको क्या दे रखा है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड है 66 वोल्ट पर मीटर, वेवलेंथ आपको थ्री मीटर दे रखी है, एंड, uh, आपसे पूछा है equation of electric and magnetic field. तो इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड में हमारे पास देखा, आप ध्यान से देखेंगे तो कुछ करने की जरूरत नहीं है आपको, क्योंकि ये 33 एम्पलीट्यूड है, हाँ, लेकिन यहाँ पे cos, uh, omega t minus x by v, ठीक है, यहाँ 11 है, यहाँ 33 है, यहाँ 66 है, तो एम्पलीट्यूड 66 है, तो एम्पलीट्यूड से आंसर आ गया आपका। तो अच्छा, इसमें बी का एम्पलीट्यूड क्या निकालेंगे, वैसे हम निकाल के देख लेते हैं। तो B equal to E by C होता है, तो 66 upon three into ten to the power eight, यानी कि 22 into ten to the power minus eight, यानी कि 2.2 into ten to the power minus seven. ये आ गया आपके पास मैग्नेटिक फील्ड का एम्पलीट्यूड। क्या इस ऑप्शन में ये भी एग्री कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है। अब एक और चीज आप चेक कर लीजिए कि ई एक्स और बी एक्स दे रखा है या ई वाई बी वाई दे रखा है, ई वाई बी जेड दे रखा है। देखिए ई और बी सेम डायरेक्शन में नहीं हो सकते, इसलिए भी ये दोनों ऑप्शन गलत हैं। दूसरा, अब ई वाई और बी जेड में हमें चूज करना है सही वाला, तो सही वाला ऑप्शन क्या है हमारे पास, ध्यान से देखिए। यहाँ पे आपके पास ओमेगा का फर्क है, ओमेगा आप निकाल सकते हैं, किससे निकाल सकते हैं, omega equal to two pi into F, और फ्रीक्वेंसी क्या होता है आपके पास सी बाय लैम्डा, तो two pi into C by lambda से आप ओमेगा निकाल के देख सकते हैं। तो वहां पर आपके पास सी की वैल्यू कितनी है, थ्री है, three into ten to power eight, नीचे भी थ्री है, थ्री बाय थ्री में कोफिशिएंट वन आएगा, कुछ पावर आएगी, तो टू पाई क्या फंक्शन आएगा, यहाँ पे पाई दे रखा है, ये भी गलत हो गया। दूसरा आ, हाँ तो ठीक है, टू पाई वाला फंक्शन यहाँ पे आ गया, बाकी t minus x by v हमारे पास सही है इसी, तो डी ऑप्शन के साथ हम यहाँ पे टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। और आंसर एक बार चेक कर लेते हैं क्या इन्होंने यही दे रखा है हमें। फिफ्थ का आंसर आपके पास, सॉरी पिछले वाले का था आंसर ये, तो फिफ्थ का आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा, आंसर आएगा आपके पास डी, इसको सही कर लीजिएगा यहाँ पर, दिस इज डी, ठीक है। देखिए फटाफट से, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में अगर हम देखें यहाँ पे तो क्या दे रखा है आपको कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन जो है वो टेन जे कैप है और डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन को अगर मैं इसको डिकोड करूँ तो ये होता है के वेक्टर डॉट आर वेक्टर, यानी कि ये लिखा हुआ है six I cap plus eight K cap cross X I cap plus Z K cap. तो ये डॉट प्रोडक्ट लेकर के आपको six x plus eight Z मिल जाएगा। तो इसको हमने डिकोड किया कि ये ऐसा लिखा हुआ है। ये के वेक्टर क्या होता है, ये आपको बताता है direction of propagation of wave. तो यानी कि मैं ऐसा बोलूँ कि प्रोपोगेशन ऑफ डायरेक्शन जो है वो आ जाएगी आपके पास के वेक्टर की डायरेक्शन में। अगर मैं के कैप को बोलूँ तो six I cap plus eight K cap by ten, यानी कि three I cap plus four K cap by five. This is the direction of propagation of wave. Electric field किधर है आपके पास, टेन जे कैप। तो मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा आपके पास, वो होगा इन दोनों के परपेंडिकुलर। कैसे निकालोगे आप बी कैप की डायरेक्शन, तो B cap is equal to E cap cross, sorry C cap cross E cap. तो मुझे जो बी कैप चाहिए वो किससे मिलेगा, वो मिलेगा आपके पास three I cap plus four J cap by five cross J cap. J cap is the unit vector in the direction of electric field. तो इसका अगर हम डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो मुझे क्या मिलेगा, आई क्रॉस जे होता है हमारे पास कितना, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस। तो आई क्रॉस के करके जे करके देखिए के कैप आएगा, तो three by five K cap और जे क्रॉस जे कितना हो जाएगा हमारे पास, जीरो। एक मिनट, मैंने एक चीज गलत लिख दी है, हाँ यहाँ के कैप आएगा। के क्रॉस जे करके देखें तो के क्रॉस जे करेंगे तो इधर की तरफ आएगा माइनस आई कैप, तो minus four by five I cap, यानी कि one by five minus four I cap plus three K cap, या फिर आप ऐसा बोल सकते हैं it is equal to one by ten minus six I cap plus eight J cap, क्योंकि ओरिजिनल जो आपके पास फैक्टर था वो सिक्स और एट की टर्म में था, इसलिए मैंने उसको सिक्स और एट में ले गया हूँ। तो डायरेक्शन को अगर मैं देखूं तो minus six I cap plus eight J cap by ten, sorry eight K cap आएगा, sorry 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 minus eight I cap, ये आपके पास एट आएगा, ये आपने गलत लिख दिया यहाँ पे, टू से मल्टीप्लाई करने के बाद इक्वेशन गलत हो गई है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, ये minus eight I cap plus six K cap by ten, ये यूनिट वेक्टर है in the direction of your magnetic field. तो minus eight I cap minus eight I cap minus eight I cap, six K cap six K cap, सही बात है, ठीक है। चलिए तो minus eight I cap six K cap, यानी कि ए और सी तो आपका आंसर नहीं है, ठीक है। तो बचा ऑप्शन कौन कौन सा हमारे पास, ऑप्शन बचा हमारे पास या तो बी या फिर डी। अब बी और डी में से अगर हमें सही चूज करना है तो हम पहले क्या करेंगे, बी कैप का मैग्नीट्यूड देख लेते हैं, मैग्नीट्यूड कहाँ पे सही से मैच कर रहा है। तो मैग्नीट्यूड हमारे पास सही से मैच कर रहा है, आ, दोनों में ही सेम है, देखो दोनों में ही मैग्नीट्यूड सेम है। तो व्हाट इज द डिफरेंस? अच्छा ये मैग्नीट्यूड आया कैसे, ई का वैल्यू हो जाएगा आपके पास या बी का वैल्यू हो जाएगा ई बाय सी। तो ई बाय सी अगर आप करेंगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, ई का वैल्यू आपके पास टेन है, तो अगर आप इसको डिवाइड कर देंगे तो टेन से टेन कैंसिल होकर के ये बच जाएगा आपके पास वन बाई सी और इस साथ में वेक्टर। अब आगे चलते हैं, तो डायरेक्शन की अगर मैं बात करूं प्रोपोगेशन की, डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन जो है आपके पास आ, इस डायरेक्शन में है, three I cap plus four K cap, तो ये के डॉट आर माइनस your क्या बोलते हैं इसको, वी टी। तो माइनस वी टी अगर आप करेंगे तो आपके पास माइनस टेन सी टी के साथ जाना पड़ेगा, प्लस टेन सी टी के साथ आप नहीं जा सकते हैं। तो सही ऑप्शन हमारे पास बी आना चाहिए, ठीक है। It is like K dot R minus V vector into T, ठीक है। तो आंसर बी है, एग्रीड। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारे पास, आपके पास फोर पेयर्स है। इन फोर पेयर को आपको जमाना है किस ऑर्डर में, कि कहां से ज्यादा इंटेंसिटी ऑफ लाइट बाहर निकलेगी। इस वन में ये दो है, सेकंड में ये दो है, थर्ड में ये दो है, फोर्थ में ये दो है। तो आपके पास according to the intensity transmit light least to greatest, कम से सबसे ज्यादा, तो कम से सबसे ज्यादा आपको अरेंज करना है, यानी कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको अरेंज करना है। तो देखिए आप इंटेंसिटी डालते हैं अनपोलराइज्ड, तो यहां से आई नॉट बाई टू मिलेगा, यहां पे आई नॉट बाई टू मिलेगा, क्योंकि आप कैसा भी रख दीजिए पोलराइजर वन को, आपको आई नॉट बाई टू ही बाहर मिलेगा। उसके बाद जो सेकंड आता है उसमें आप लगाएंगे, यहां से जो I डैश निकलेगा सेकंड वाले में, I डैश होगा आपके पास I naught into cos square theta, Malus law. तो मैलस लॉ में आपके पास क्या देखा जाता है, दोनों पोलराइजर के बीच का एंगल। तो एंगल यहाँ पे दो पोलराइजर के बीच का अगर हम देखेंगे तो ये साठ इधर है, ये साठ इधर है, तो ये आपके पास एंगल आएगा थीटा के सिक्सटी डिग्री, यहाँ पे एंगल आएगा नाइंटी डिग्री, यहाँ पे एंगल आएगा मेरे पास थर्टी डिग्री, दोनों के बीच का एंगल आप देखिए सेवेंटी फाइव इधर सेवेंटी फाइव इधर, तो बीच में क्या बचेगा, थर्टी बचेगा। यहाँ पे देखिए सेवेंटी फाइव और सिक्सटी, तो पंद्रह वर्टिकल से ये एंगल है और ये वर्टिकल से तीस है, तो एंगल आ जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री। तो यहाँ पे जो फंक्शन है हमारे पास कॉस स्क्वायर थीटा है, तो जैसे जैसे हमारा थीटा बढ़ता है कॉस थीटा की वैल्यू कम होती है। तो सबसे बड़ा थीटा कौन सा है, नाइन्टी डिग्री, तो सबसे कम यहाँ पे आएगा, टू सबसे कम। फिर आपके पास क्या आ जाएगा सिक्सटी डिग्री, तो उसके बाद वन, फिर फोर्टी फाइव डिग्री, फिर फोर और लास्ट में थ्री, तो two one four three order D option. Clear, check करिए फटाफट से। तो मेलस लॉ का सिंपल सा यूज कि पहले पोलराइजर में सबसे पहले आई नॉट बाई टू आएगा, उसके बाद जो सेकंड पोलराइजर का एंगल फर्स्ट पोलराइजर से होगा वहां पे लगाएंगे I equal to I naught cos square theta, right. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। <clears throat> आंसर डी है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि टावर से लाइट आ रही है यहाँ पे टकरा करके नीचे, और आपके पास जो लाइट आ रही है वो लीस्ट आ रही है, यानी कि आपके पास आ रही है पीपीएल, प्लेन पोलराइज्ड लाइट। तो प्लेन पोलराइज्ड लाइट जो आपके पास आ रही है वही आपके पास रिफ्लेक्शन के बाद लीस्ट इंटेंसिटी लेकर के आती है, तो <clears throat> यानी कि पोलराइजेशन हो चुका है। तो पोलराइजेशन होने के लिए आपके पास एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होना चाहिए, टेन थीटा या tan I equal to mu relative. तो म्यू रिलेटिव क्या हो जाएगा आपके पास, mu two by mu one यानी कि फोर बाई थ्री। तो tan I equal to four by three का मतलब हो गया हमारे पास पोलराइजिंग एंगल, जिसको हम बोलते हैं tan theta P equal to mu. तो आई का वैल्यू हो जाएगा हमारे पास फिफ्टी थ्री डिग्री। तो कहने का मतलब है कि यहां से लाइट रे आई, एंगल ऑफ इंसिडेंस आपको 53 बनाना है और यही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी होगा 53 डिग्री। तो हम लिख सकते हैं कि ये एंगल आपके पास 37 है और ये एंगल भी आपके पास 37 है। ये डिस्टेंस आपसे x बोला गया है, तो ये जाएगा 50 माइनस एक्स। तो आप क्या बोलेंगे, 10 by x tan 37 is equal to 40 upon 50 minus x. Similar triangles, 10 by x perpendicular upon base, 40 upon 50 minus x. Solve कर लीजिए तो यहाँ से क्या आ जाएगा, 50 minus x is equal to 4x, तो 5x is equal to 50। सही है क्या? <clears throat> चेक करिए, 50 minus x is equal to 4x, 5x is equal to 50। तो x का वैल्यू आ गया आपके पास 10 मीटर। अच्छा, x का वैल्यू अगर हमारे पास 10 मीटर आ रहा है तो आपसे क्या पूछा था, values of x and y are respectively. तो पहले में हमारे पास 10 नहीं है, पहले में 10 कहीं पर भी नहीं है हमारे पास। आ, <clears throat> ओके ओके सॉरी सॉरी सॉरी, तो लाइट बल्ब की जो हाइट है हमारे पास वो 40 नहीं है। ओके, तो person is a high rise building on the bank of river 50 metre wide, across the river, हमने डेटा गलत ले लिया है। Across the river is a well lit tower of height 40 metre. When the person who is at a height of 10 meter looks through a polarizer at an appropriate angle at light of the tower reflected on the river surface, he notes that the intensity of light coming from distance x from his building is the least, and, uh, this corresponds to light coming from the light bulbs at height y. Okay, इसके पास जो लाइट आ रही है वो आ रही है light from the bulb at height y. तो इस डायग्राम को हम थोड़ा सा चेंज कर लेंगे। एंगल ऑफ इंसिडेंस में कोई बदलाव नहीं आएगा, राइट? एंगल ऑफ इंसिडेंस में कोई बदलाव नहीं आएगा, वो वही रहेगा क्योंकि वो पोलराइजिंग एंगल है। तो हाइट y पर आपको रिफ्लेक्शन कराना है, तो ठीक है, वही 53 यहां बनेगा, ये 37 है। तो एक काम करते हैं, हम tan 37 को सॉल्व कर लेते हैं। तो tan 37 क्या होता है हमारे पास, 3/4 इज इक्वल टू, इसको काट दीजिएगा क्योंकि ये हमने लाइट इस पॉइंट से आती हुई मान ली थी। एक मिनट, तो यहां पे अगर हम बात करें 3/4 इक्वल टू टेन बाई एक्स, तो यहां से एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, एक्स का वैल्यू जाएगा 40/3, 40/3 यानी कि अप्रोक्सीमेटली 13.33, 13.33 यानी पहला ऑप्शन में एक्स दिख रहा है, ये था। वाई की बात करें तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे 10 by x is equal to y by 50 minus x. तो एक्स आप निकाल चुके हैं तो वाई भी निकल आएगा आपके पास, ठीक है। तो 13 मीटर पहले बात एक्स में एक ही जगह पे दिख रहा है, एक ही ऑप्शन में है, तो ए ऑप्शन के साथ आप जा सकते हैं। चेक कर लेते हैं एक बार, बिल्कुल जा सकते हैं, तो ए ऑप्शन टिक कर दीजिए, राइट।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, नाइन्थ वाला। नाइन्थ में क्या रखा है आपके पास, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटेंसिटी है उसकी पचास वॉट पर मीटर स्क्वायर है, enters medium refractive index N without any loss. The ratio of the magnitude of electric field and the ratio of the magnitudes of magnetic field of the wave before and after entering the medium are respectively. तो इलेक्ट्रिक फील्ड का रेशियो आपसे पूछा गया है कि पहले और बाद में कितना था और मैग्नेटिक फील्ड का रेशियो क्या है। चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास <clears throat> स्पीड ऑफ लाइट की हम बात करें तो होती है हमारे पास mu naught into epsilon naught, और किसी मीडियम में हो जाती है one upon K into mu naught epsilon naught का अंडर। के क्या है हमारे पास, mu R into epsilon R, ठीक है। तो के का वैल्यू हमारे पास क्या दे रखा है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो ये हो जाएगा आपके पास C by V equal to N, right, नहीं sorry, N is equal to, हाँ C by N equal to V, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया। तो सी बाई वी अगर हम करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, root K is equal to N हो गया हमारे पास। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमारे पास ये। अब आगे हम बात करें कि आपको बोल रखा है कि इतनी जितनी इंटेंसिटी आई थी उतनी की उतनी वापस चली गई है दूसरे मीडियम में, तो हम क्या लिखेंगे, intensity carried by the electric field half epsilon naught into E naught square into C, ये होता है फॉर्मूला। मीडियम की बात करेंगे तो हो जाएगा आपके पास half into K into epsilon naught into E square into V. भाई वहां वेलोसिटी we है, एप्सिलॉन नॉट की जगह पे एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट रख देंगे, epsilon R into epsilon naught, ठीक है। और आगे बात करते हैं, तो <clears throat> यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, एप्सिलॉन नॉट से एप्सिलॉन नॉट कैंसिल हो जाएगा, वी को रख दीजिए आप सी इंटू एन, तो ई नॉट स्क्वायर, ये टू से टू भी काट दीजिए, into C is equal to K आपके पास क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा एन स्क्वायर, क्या हो जाएगा N square into E square, और वी को रख दीजिए आप सी बाय एन, तो सी से सी कैंसिल आउट, तो ई नॉट बाय ई का whole square is equal to N, तो ई नॉट बाय ई आ जाएगा रूट एन। तो पहले ऑप्शन में रूट एन यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड का रेशियो रूट एन यहाँ पर है, रूट एन यहाँ पर है, इसमें नहीं है, तो बी और सी में से कोई एक आंसर के साथ हम जा सकते हैं, और सॉल्व करना पड़ेगा फिर बी के लिए। तो बी के लिए अगर हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या होता है, आ, या तो आप E by B equal to V से जा सकते हैं, उससे भी सीधा आपका आंसर आ जाएगा कि आ, नया वाला इलेक्ट्रिक फील्ड और नया वाला मैग्नेटिक फील्ड, भाई बी जो होगा equal to E by C होता है, तो ई बाई वी आप कर सकते हैं। तो ई का वैल्यू क्या रख देंगे आप, E naught square by N, E naught by root N, और वी का वैल्यू क्या रख देंगे आप, सी बाय एन, राइट। तो ई का वैल्यू हो जाएगा E naught by root N और इसको आ जाएगा देंगे सी बाय एन। तो वहां से हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी, कितनी आ जाएगी हमारे पास, निकाल के देखिए, चलिए इसको उससे सॉल्व कर लेते हैं कि energy carried by the magnetic field क्या होती है, B naught square into C by two mu naught is equal to, equal to क्या आ जाएगा हमारे पास, B square into V by two mu naught. ठीक है, तो बी नॉट बाय बी का whole square is equal to V by C. V by C क्या हो जाएगा, वन बाय एन। तो बी नॉट बाय बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन बाय रूट एन। ठीक है, तो एक आगे रूट एन, एक आ जाएगा वन बाय रूट एन। तो बी ऑप्शन आ जाएगा हमारा। चेक करते हैं क्या इन्होंने भी यही दे रखा है हमें। यस, इन्होंने भी यही दे रखा है, तो बी ऑप्शन सही है। इसको कॉपी कर लीजिए आप फटाफट से। चलिए फटाफट से क्वेश्चन नंबर टेन की बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन मुझे क्या बता रहा है कि एक हमारे पास मोनोक्रोमेटिक बीम है ऑफ, uh, फ्रीक्वेंसी आपको दे रखी है, प्रोपोगेटिंग अलोंग डायरेक्शन दे रखी है, तो यानी कि सी कैप की डायरेक्शन आपको दे रखी है I cap plus J cap by root two. फिर आपसे बोल रखा है it is polarised along K cap direction. देखो पोलराइजेशन की डायरेक्शन जो होती है वो होती है इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है आपके पास वो किस तरफ है, के कैप की तरफ। अब आपको बी कैप निकालना होगा, तो बी कैप कैसे निकालेंगे, तो B cap will be given by C cap cross E cap, यानी कि I cap plus J cap by root two cross K cap. क्या आ जाएगा ये निकाल के देखते हैं। आई क्रॉस के, आई कैप ये होता है, जे कैप ऊपर होता है, के कैप इधर होता है। तो आई क्रॉस के करेंगे तो माइनस जे कैप आएगा, प्लस जे क्रॉस के, तो जे क्रॉस के करेंगे तो प्लस आई कैप आएगा। तो यानी कि बी कैप की डायरेक्शन जो है हमारे पास हो जाएगी I cap minus J cap by root two. तो बी वेक्टर क्या हो जाएगा, बी वेक्टर हो जाएगा हमारे पास is equal to B naught into direction B cap into sine, इन्होंने कॉस में लिख रखा है, ओके, सारे फंक्शंस कॉस में है, तो cos omega t minus C cap into T, right. Check करिए क्या यही दिखना चाहिए हमें, ठीक है। तो सी कैप कहाँ से लाएंगे हम लोग, सी कैप आपको दे रखा है I cap minus J cap by, sorry I cap plus J cap by root two. तो के वेक्टर डॉट आर वेक्टर, इन्होंने इक्वेशन लिखी के वेक्टर डॉट आर वेक्टर के फॉर्म में। तो के वेक्टर डॉट आर वेक्टर देखिए कहाँ पे आपके पास आ रहा है, डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन को के वेक्टर बोलते हैं हम लोग, यस और नो। तो के vector dot R vector I cap minus J cap by root two, यहाँ पे माइनस लगा लीजिएगा बीच में, है ना, गायब है। तो I cap minus J cap by root two के साथ आर वेक्टर का डॉट, वो तो एक में ही दे रखा है, कुछ करना ही नहीं था मतलब, अरे बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं। तो के वेक्टर हमारे पास आ गया, राइट।
फिर यहाँ पे आप देखिए बी वेक्टर की direction E naught by C, ये रहा B naught into B cap, yes B naught का value E naught by C into B cap, B cap क्या हो गया I cap minus J cap by root two, unit vector in direction of magnetic field. तो सी ऑप्शन सही आना चाहिए हमारा। चेक कर लेते हैं एक बार आंसर क्या दे रखा है इन्होंने, आंसर भी सी है, ठीक है। तो 10 नंबर सवाल, मतलब अगर आप ये सेकंड पार्ट ना भी करते, इधर वाला को ध्यान ना देते, तो भी आपके पास इस वाले से आप सही ऑप्शन पे जा सकते थे। तो ऑप्शन ही चूज करना होता है हमें, तो उसके लिए काफी आसान चीजें रहेंगी, राइट। लिख लीजिए फटाफट से। क्वेश्चन नंबर 11 में हम लोग को जो सिस्टम दिया है it is a cylindrical glass plate, ठीक है। तो इस सिलिंड्रिकल ग्लास प्लेट की अगर हम बात करें तो इस टाइप का कुछ सिस्टम है और यहाँ से आपको ऐसा एक डायग्राम दे रखा है, फ्रंट व्यू आपको दिखा रखा है। तो इसमें जो पैटर्न्स बनेंगे that will be depending upon this thickness. तो यहाँ पे जैसे थिकनेस अगर डार्क बैंड है तो पूरा डार्क बैंड होगा, फिर अगला डार्क बैंड अगर यहाँ पे आता है तो पूरा इसी में होगा, राइट। फिर डार्क बैंड ऐसे बनेगा क्योंकि आपके पास थिकनेस इसकी यूनिफॉर्मली इस हिसाब से वेरी कर रही है कि आप सेंटर से कितना दूरी पर हैं। तो पहली चीज तो ये कि जो आपके पास, अ, फ्रिंजेस बनेंगे that will be straight, circular नहीं बनेंगे। सर्कुलर इस केस में बनते हैं क्योंकि कई लोग क्या करते हैं इसको सिलिंड्रिकल पढ़ते नहीं है और इसको कंपेयर करते हैं न्यूटन्स रिंग से। तो न्यूटन्स रिंग में क्या होता है कि आपके पास प्लेट होती है वो सर्कुलर होती है, इस तरह से ऊपर हेमिस्फेरिकल टाइप का होता है। लेकिन ये डायग्राम आपका अलग है, तो जैसा न्यूटन्स रिंग में बनता है वैसा नहीं बनेगा। दूसरी चीज ये कि, अ, फ्रिंजेस की अगर हम बात करें आर दे इक्वली स्पेस्ड, कि उनके बीच में वेट घट रही है, कम हो रही है, तो इस केस में जो बीटा आता है that is inversely proportional to theta. Theta क्या होता है, इसका स्लोप। तो जैसे जैसे आप बाहर जाएँगे स्लोप की वैल्यू आपकी बढ़ती जाएगी, बीटा की वैल्यू घटती जाएगी, थीटा बढ़ेगा बीटा घटेगा। तो बीटा घटने का मतलब जैसे जैसे आप टुवर्ड्स द आउटर एज जाएँगे यहाँ से इधर की तरफ, स्पेसिंग बिटवीन द फ्रिंजेस घटती चली जाएगी। तो डी ऑप्शन जो है वो गलत हो जाता है, इक्वली स्पेस्ड हो नहीं सकता, तो करेक्ट आंसर ओनली हमारे पास ए बचता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 की हम लोग बात कर लेते हैं। स्कैटरिंग का सवाल है, तो स्कैटरिंग का एक पैराग्राफ आपको बहुत अच्छे से एनसीईआरटी में दे रखा है, आपको पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। तो उसी पे बेस्ड सवाल है। तो उसमें डायग्राम को बस चेंज किया गया है कि सन से रेज आ रही हैं और स्कैटर होकर आप पे पड़ रही है। तो एक्चुअली जब यहाँ से सन से रेज स्कैटर होकर आएगी तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो इसमें होगी हमारे पास वो ऐसी वाली होगी, इसमें वर्टिकल प्लेन में। तो मैग्नेटिक फील्ड कैसी होगी, मैग्नेटिक फील्ड होगी हॉरिजॉन्टल प्लेन में, क्योंकि ई और बी परपेंडिकुलर होते हैं। तो ये एक्चुअली वही डायग्राम को पूरा का पूरा कॉपी किया गया है जो एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि सन से रेज आ रही हैं, डस्ट पार्टिकल से स्कैटर होके आपके पास आ रही है, तो किस तरह की चीजें आपके आती हुई दिखाई देंगी। तो वेलोसिटी इसकी ऐसी है, मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड इसमें ऐसा होगा टू द परपेंडिकुलर, और बी ऐसे होगा। तो बी अगर आपके पास ऐसे होगा, अ, इस प्लेन में, तो आप बोल सकते हैं कि कार की वेलोसिटी के पैरेलल है, ऐसा हम बोल सकते हैं, राइट, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, पढ़ लेते हैं। Electric field in perpendicular vertical plane perpendicular car velocity, सही बात है। And magnetic field parallel to car velocity but in horizontal plane. तो इसका आंसर मेरे हिसाब से बी और सी जाना चाहिए, आप चेक कर लीजिएगा फटाफट से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 की बात कर लेते हैं इसके बाद। तो 13 हमारे पास एक मल्टीपल करेक्ट सवाल है अगेन। इसमें आपसे बोला गया है कि एक पल्स है जिसका इलेक्ट्रिक फील्ड का वेरिएशन दे रखा है टाइम के साथ, और इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो एक्स डायरेक्शन में प्रोपोगेट कर रही है और इलेक्ट्रिक फील्ड वाई डायरेक्शन में है। तो ई वर्सेस टी ग्राफ है और यहाँ पे आपको पूछा गया है कि कौन सा B versus T graph, E versus T graph आ, सही है। तो एक बार देख लेते हैं। अब जैसे यहाँ पर पहला ग्राफ है बी वर्सेस टी, तो बी का वेरिएशन जैसा ई का चल रहा है वैसे ही चलेगा। हम इन टाइम की वैल्यू चेक कर लेते हैं। टाइम की वैल्यू जहाँ 1 है तो यहाँ 1 है, यहाँ 3 है तो यहाँ 3 है, जैसा वेरिएशन ई का वैसा वेरिएशन बी का। अब आप देखेंगे बी का वेरिएशन जो है उसमें एक मैग्नीट्यूड दिखा रखा है, वो मैग्नीट्यूड सही है तो ग्राफ सही हो जाएगा। तो बी का जो वैल्यू होगा magnitude that will be equal to E by C. तो ई का वैल्यू आपको दे रखा 100 upon three into ten to the power eight, यानी कि one by three into ten to the power minus six. तो सही है, मैग्नीट्यूड भी सही आ रहा है। यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आपको दे रखा है कि जो बात हो रही है वो x बराबर जीरो की नहीं हो रही, वो हो रही है x बराबर three into ten to power six kilometre, यानी कि three into ten to power nine metre. तो यहाँ तक पहुँचने में इस डिस्टर्बेंस को कितना समय लगेगा, वेव को पहुँचने में समय लगेगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो this will be 10 second. तो अगर ये वेरिएशन आपके पास x बराबर जीरो पे 1 नैनो सेकंड पे है तो 10 सेकंड के बाद यही वेरिएशन कहाँ पे दिखाई देगा, x बराबर इस पे। तो आप देखेंगे नीचे जो आपके पास वैल्यूज है उसमें 1 नैनो सेकंड में 10 को ऐड किया है, 3 नैनो सेकंड में भी 10 को ऐड किया है, तो 3 nano second plus 10, 1 nano second plus 10, distance आप अपने आप निकाल सकते हैं, वहाँ पहुँच जाएगा। तीसरा ग्राफ देखते हैं हम लोग, ई वर्सेस एक्स ग्राफ। तो E versus X graph at t equal to 3 nano seconds. तो t equal to 3 nano second पर ई वर्सेस एक्स ग्राफ, तो 3 नैनो सेकंड में जो ये डिस्टर्बेंस है आपके पास 0 वाला ही कहां पहुँच जाएगा। तो डिस्टर्बेंस आपके पास कहां पहुंचेगा, अच्छा पीक कहां पहुंचेगी पहले वो चेक कर लेते हैं। पीक पहुंचेगी आपके पास 1 नैनो सेकंड से 3 नैनो सेकंड का डिफरेंस, तो 1 नैनो सेकंड से 3 नैनो सेकंड का डिफरेंस हो गया आपके पास 2 नैनो सेकंड। तो 2 into ten to power nine second में डिस्टेंस कितना कवर होगा, that will be is equal to 0.6 metre. Okay, तो पीक आपके पास 0.6 मीटर पे आ गई है। यस, बिल्कुल सही बात है, राइट। अगला देखते हैं हम लोग बी वर्सेस एक्स ग्राफ। तो बी वर्सेस एक्स ग्राफ देखेंगे तो again at t equal to 3 nano seconds, तो पीक एक्स बराबर 0 से एक्स बराबर 0.6 पहुंचनी चाहिए थी, इसमें दिखा रखा 0.3 पहुँची है। तो यहाँ इस डेटा में ये लोग मिस्टेक कर दिए हैं, तो ये आंसर सही नहीं जाएगा, आंसर आएगा ए, बी और सिर्फ सी, राइट।
चलिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 14 की हम लोग बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपको uh, कुछ बहुत बड़ी सी थ्योरी दे रखी है। Brewster window is used to minimise losses by reflection. तो प्लेन पोलराइज्ड लाइट को यहाँ पर इस स्लैब से पास किया जाता है, ठीक है। ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि laser with a sealed glass tube as shown in the figure, where glass window separate the laser glass mixture from the ambient air, ठीक है। तो फिर क्या कह रहा है आपके पास, तो light coming from the laser is polarised. तो लेजर से एक पोलराइज्ड लाइट यहाँ पर निकाली गई है, that is what we have to be concerned about. This light emanating from the glass tube strikes the two glass plates at each of the ends as shown. तो यहाँ से आपके पास जो लाइट आएगी वो इन ग्लास प्लेट्स पे स्ट्राइक करेगी और स्ट्राइक करने के बाद यहाँ पर क्या है, then focus using convex lens as shown each of the ends. तो अज्यूम टू बी 1.5 इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, थ्री बाई टू और एक ही वन। तो एक्चुअली इस सवाल में जो आपके पास क्वेश्चन है, this is the question for the Brewster's law या फिर पोलराइजेशन बाय योर रिफ्लेक्शन, ठीक है। तो पोलराइजेशन बाय रिफ्लेक्शन या ब्रूस्टर्स लॉ का मिक्सचर का सवाल है आपके पास। तो ब्रूस्टर्स लॉ में आपके पास जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है, याद करिए क्या होता है, टेन थीटा बराबर म्यू पी होता है कि नहीं होता है। तो टेन थीटा की वैल्यू आपके पास आ जाएगी one upon one point five, यानी कि one upon three by two, you will get tan theta is equal to one upon three by two यानी कि टू बाई थ्री। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस आपको मिल जाएगा यहाँ पे। अब इसके ऑप्शंस क्या हैं, क्या क्या पूछ रहा है हमसे, उसको हम देख लेते हैं। The angle between light and glass plate surface should be इतना, ठीक है। तो ये आ गया आपके पास। फिर बोल रहा था angle made by the each of the glass plate with the direction of light beam should be same. देखिए क्योंकि आपके पास एंगल अगर सेम नहीं होगा तो वो आपके पास पोलराइजेशन वाली कंडीशन नहीं आ पाएगी जैसा ब्रूस्टर्स लॉ में होता है, तो इसको भी हम सही बोल देंगे। फिर लास्ट ऑप्शन सी ऑप्शन क्या हमारे पास, incident beam should be plane polarized to the plane of electric field same as the plane of paper. And इसमें एक और ऑप्शन दे रखा है कि plane of electric field perpendicular to plane of paper. तो यहाँ पे आपको ब्रूस्टर्स लॉ के जो आपके पास प्लेन पोलराइजेशन की जो क्लास में डायग्राम्स बनाए जाते हैं उन्हीं का यूज करना है कि अगर मेरे पास इंसिडेंस रे ऐसे है और रिफ्लेक्टेड रे ऐसे है और ये प्लेन पोलराइज्ड है, तो हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है that is in the plane of the paper, perpendicular वाली मैग्नेटिक फील्ड होती है। इस तरह के डायग्राम्स हम लोग को बनाए जाते हैं। भाई आपके पास जो ये पोलराइज्ड लाइट होती है, मतलब दोनों होती है इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड, ये तो अनपोलराइज्ड लाइट होती है। आफ्टर पोलराइजेशन क्या होता है कि ये वाले वाइब्रेशंस एब्जॉर्ब हो जाते हैं और ये वाले vibrations in the plane of paper आपके रह जाते हैं। In the plane of paper के साथ हम लोग चलेंगे। तो कुछ नहीं है, एक बहुत ही आ, मतलब बड़ा सा क्वेश्चन बनाया गया है, लेकिन थ्योरी वही है जो आप क्लास में पोलराइजेशन की पढ़ते हैं, उसी को यूज करते हुए आपको सवाल को करना है, नया सोचने की जरूरत नहीं चाहिए, ठीक है।
चलिए, तो ए बी सी इसका आंसर होना चाहिए, ए बी सी दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। In a Y D S C with, uh, two identical slits, when the upper slit is covered with a thin perfectly transparent sheet of mica, ठीक है, the intensity at the center of the screen reaches 75% of initial value. तो आपके पास क्या है कि पहले अगर आपके पास एक स्लिट से आने वाली इंटेंसिटी आई नॉट थी, दूसरे से आई नॉट थी, तो नेट इंटेंसिटी सेंटर पे होती है फोर आई नॉट। अब अगर आपने यहाँ पर माइका शीट लगा दी तो इंटेंसिटी फोर आई नॉट के सेवेंटी फाइव परसेंट यानी कि थ्री आई नॉट रह गई, राइट। तो क्या बोल रहा है, second minima is observed above this point and third maxima below it. तो यहाँ पर आपके पास जो ये पॉइंट है सेंट्रल मैक्सिमा का, जो ओ पॉइंट होता है आपका, second minima, uh, is observe to be above this point. तो यहाँ पर आपके पास सेकंड मिनिमा होगा and the third maxima below it. Okay, तो थर्ड मैक्सिमा इससे नीचे मिल रहा है। अब ये कैसी कंडीशन है आप समझ के देखिए भाई। अगर आप ऊपर की तरफ स्लिट्स, अ, ये लगाते हैं तो क्या होगा कि सेंट्रल मैक्सिमा ऊपर शिफ्ट होगा। अब सेंट्रल मैक्सिमा अगर ऊपर शिफ्ट होगा तो सेंट्रल मैक्सिमा की जो कंडीशन होती है वो ऐसे होती है, सेंट्रल मैक्सिमा में फर्स्ट मैक्सिमा आता है, फिर आपके पास सेकंड मैक्सिमा आता है, फिर आपके पास थर्ड मैक्सिमा आता है। ऐसे ही डायग्राम नीचे होता है कि first maxima, second maxima and third maxima, और इन मैक्सिमा के बीच में, इन मैक्सिमास के बीच में क्या मिनिमा होते हैं? मिनिमास को मैं अलग कलर से मार्क कर देता हूँ, लेट्स से मैं, अ, रेड कलर से मार्क कर लेता हूँ। तो ये first minima, second minima, third minima. अगर नीचे वाले की बात करूँ तो फर्स्ट मिनिमा यहाँ पे, सेकंड मिनिमा यहाँ पे और थर्ड मिनिमा यहाँ पे। अब आपके पास अगर पैटर्न ऊपर शिफ्ट होता है तो एक्चुअली ये पैटर्न ऊपर शिफ्ट हो रहा है, तो ये जो सेकंड मिनिमा है, ये सेकंड मिनिमा पता है कौन सा वाला है? ये सेकंड मिनिमा है आपका ये वाला। तो ये वाला पैटर्न आपको इसमें ओ के ऊपर चला गया और थर्ड मैक्सिमा आपके पास ये वाला, ये ओ के नीचे रह गया। तो सेकंड मिनिमा पे, अ, जो है, जो सेकंड मिनिमा है बिलो द ओ वाले जो थे ये ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गए, और थर्ड मैक्सिमा आपका ये वाला है जो ऊपर चला गया। तो सेकंड मिनिमा पे और थर्ड मैक्सिमा पे जो फेज डिफरेंस होता है वो हम निकाल लेंगे कितना आता है, ठीक है, उसके हिसाब से बात करेंगे। तो फर्स्ट मैक्सिमा आपके पास कब आता है? जब डेल्टा फाई का वैल्यू कितना होता है, बोलिए। तो डेल्टा फाई का वैल्यू जीरो, टू पाई, फोर पाई इस तरह से आता है, राइट। तो, अ, नेट इंटेंसिटी का फॉर्मूला से अगर हम सोचें तो I net is equal to root I one plus root I two, sorry root I one नहीं आएगा, I one plus I two आएगा। तो I one plus I two plus two root I one root I two cos delta phi, right. तो ये मैक्सिमम कब होगा? कॉस डेल्टा फाई मैक्सिमम होगा। कॉस डेल्टा फाई मैक्सिमम कब? जीरो पर, टू पाई पर, फोर पाई पर, राइट। तो यानी कि हमारे पास अगर ये सेंट्रल मैक्सिमा का वैल्यू डेल्टा फाई का वैल्यू जीरो है तो फर्स्ट मैक्सिमम में डेल्टा फाई कितना होगा हमारे पास? टू पाई। सेकंड मैक्सिमम पे हो जाएगा फोर पाई और हो जाएगा आपके पास सिक्स पाई थर्ड मैक्सिमम पे, राइट, सिक्स पाई। अच्छा, सेकंड मिनिमा के अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट मिनिमा पे डेल्टा फाई का वैल्यू पाई आएगा, सेकंड मिनिमा पे आप टू पाई ऐड कर दीजिए, थर्ड थ्री पाई आएगा। तो आपका जो डेल्टा फाई का वैल्यू होना चाहिए वो थ्री पाई से सिक्स पाई के बीच में होना चाहिए, क्योंकि आपका जो रीजन है वो सेकंड मिनिमा और थर्ड मैक्सिमा के बीच में है। तो सेकंड मिनिमा पे डेल्टा फाई का वैल्यू थ्री पाई है और थर्ड मैक्सिमा पे डेल्टा फाई का वैल्यू सिक्स पाई है। तो आपके पास जो आंसर होना चाहिए वो थ्री पाई से सिक्स पाई के बीच में होना चाहिए, इस रेंज से बाहर नहीं होना चाहिए, राइट। चेक करिए। अब थ्री पाई से सिक्स पाई की रेंज के बाहर पहले तो जो ऑप्शन पे तुम सीधा हटा दो, बाकी वैल्यू तो अपन बाद में निकाल लेंगे। पाई बाय थ्री, थ्री पाई से कम है, थर्टीन पाई बाय थ्री ये आपके पास फोर पाई से थोड़ा सा ज्यादा है तो थ्री पाई से सिक्स पाई के बीच में आएगा। सेवनटीन पाई बाय थ्री सिक्स पाई से कम है, इलेवन पाई बाय थ्री थ्री पाई से ज्यादा है। तो बी सी डी तीनों आंसर हो सकते हैं। अब वैल्यू की बात करते हैं, ठीक है। तो वैल्यू हम कहां से निकालेंगे? I resultant is equal to कितना हो गया मेरे पास, थ्री आई नॉट. तो थ्री आई नॉट बराबर I naught plus I naught plus two root I naught root I naught is I naught into cos delta phi. तो थ्री आई नॉट का वैल्यू इज आई नॉट काट दीजिए आप यहाँ पे, एक काम करिए, तो three equal to three equal to equal to two plus two cos delta phi और two into one plus cos delta phi लिखते थे हम लोग, क्या लिखे बताओ इसको, one plus cos delta phi को two cos square delta phi by two. तो आपके पास क्या आ जाएगा, देखिए थ्री बराबर two into two is four cos square delta phi by two. मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला यूज नहीं किया है, I net equal to four I naught cos square delta phi by two, in case आप भूल गए हो तो हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो cos square delta phi by two का वैल्यू क्या आ जाएगा हमारे पास, थ्री बाई फोर। तो cos delta phi by two का वैल्यू क्या आ जाएगा, plus minus root three by two. Check करिए, अब plus minus root three by two cos delta phi कब आएगा आपके पास, पुट करके देख लीजिए, डेल्टा फाई का value thirteen pi by three put कर लीजिए, सेवनटीन पाई बाई थ्री पुट कर लीजिए, इलेवन पाई बाई थ्री पुट कर लीजिए, अपने आप आपको आंसर मिल जाएंगे। तो वैसे तीनों पे ही आएगा, क्योंकि थर्टीन पाई बाई सिक्स बनेगा, ये सेवनटीन पाई बाई सिक्स बनेगा यहाँ पे अंदर, और इलेवन पाई बाई सिक्स बनेगा, तीनों पे आना चाहिए वैसे। तो आंसर एक बार चेक कर लेते हैं, B C and D, yes. तो हमने पहले एलिमिनेट करा कि कौन सा हमारी रेंज में नहीं है, क्योंकि अगर आप एक्चुअली इसको ही पुट कर दोगे ना पाई बाई थ्री को भी यहाँ पे, तो pi by three upon two cos pi by six, cos thirty, cos thirty भी रूट थ्री बाई टू होगा, लेकिन रेंज में नहीं है इसलिए हम ए आंसर को नहीं लेंगे, ठीक है। तो that is the only reason कि ए को हम क्यों नहीं ले रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की हम लोग बात कर लेते हैं एक बार।
क्वेश्चन नंबर 16 की हम लोग बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपको क्या दे रखा है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की इक्वेशन दे रखी है, is travelling in sine k x minus omega. देखिए इक्वेशन क्या लिखी हुई है, E is equal to E naught sine k x minus omega t. तो आ, यहाँ से हम एक काम करते हैं, हमें क्या पूछा है, इंड्यूस ईएमएफ पूछा है इन द लूप। तो लूप में जो इंड्यूस ईएमएफ है वो कहाँ से आएगा, डी फाई बाई डी से आएगा। फ्लक्स कहाँ से आएगा, बी इंटू ए से आएगा। यानी सबसे पहला काम मुझे बी लिखना चाहिए। बी कहाँ से लिखूंगा, ई से। तो E equal to E naught sine k x minus omega t, तो B is equal to भाई बी का वैल्यू क्या होता है आपके पास, ई बाई सी, तो बी नॉट का वैल्यू हो जाएगा ई नॉट बाई सी। अच्छा यहाँ पे आप देखिए कि wave is travelling in positive x direction, magnetic electric field आपके पास इस डायरेक्शन में है, तो मैग्नेटिक फील्ड जो है वो जेड में आ जाएगा, राइट। तो आप लिख सकते हैं कि E B is equal to E naught by C, E naught का वैल्यू थ्री हंड्रेड पुट कर दीजिएगा, three hundred by C into sine sorry J sine pi x minus three pi into ten to power eight into t, और डायरेक्शन जाएगा के कैप। के कैप का मतलब हो गया आपके पास इस लूप के परपेंडिकुलर। तो लूप के परपेंडिकुलर आपके पास मैग्नेटिक फील्ड है। लूप की जो आपके पास साइड्स हैं वो कहां से कहां तक है, ये है x बराबर वन पे और ये है x बराबर टू पे। मैग्नेटिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर है और यहाँ कहीं x बराबर जीरो मान लेते हैं। अब मुझे लूप से फ्लक्स लिखना है, तो मैं क्या करूंगा, इस लूप में लूंगा एलिमेंट, कैसे लूंगा, x पे जाऊंगा, dx थिकनेस की स्ट्रिप स्ट्रिप मानूंगा और इस स्ट्रिप से लिखूंगा मैं फ्लक्स। तो flux is equal to B into A into D A, यानी बी इंटू डी ए का मतलब इसकी हाइट कितनी है, हाइट है इसकी, देखो ये वन, ये माइनस वन, वन और वन माइनस वन के बीच का डिस्टेंस टू हो जाएगा, तो आपके पास हो जाएगा length is two, thickness is d x, तो two into B into d x. अच्छा बी कौन सा होगा, बी होगा आपके पास वही जो यहाँ पर फंक्शन दे रखा है, उसको कर दीजिए आप इंटीग्रेट। तो phi is equal to two B into d x का इंटीग्रेशन करेंगे, यहाँ से फ्लक्स आएगा, और ईएमएफ निकालने के लिए आप कर देंगे d phi by d t. तो d phi by d t का एक फंक्शन आपका तैयार हो जाएगा जिसमें आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ जो वैल्यूज दे रखी है टी की, वो टी की वैल्यूज पुट करनी है, आपका सीधा आंसर आ जाएगा, and nothing else you have to do it this question. ठीक है, तो काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। इंटीग्रेशन आप कर सकते हैं, आई थिंक साइन साइन का इंटीग्रेशन है ना, तो हो जाएगा, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको जो फ्रीक्वेंसी दे रखी है टेन की पावर सिक्स है, तो c equal to left lambda से अगर मैं लैम्डा चेक करना चाहूँ तो three into ten to power eight is equal to ten to the power six into lambda, तो लैम्डा का हो जाएगा थ्री हंड्रेड मीटर। तो यहाँ पे लैम्डा जो है वो छोटा नहीं है, माइक्रोवेव्स दे रखी है आपको। तो आप डेल्टा एक्स में जो डी साइन थीटा आता था, इस डी साइन थीटा को अप्रोक्सीमेटली डी टेन थीटा लिखते थे, तो यहाँ पर नहीं लिख पाएंगे क्योंकि डी टेन थीटा लिखने के लिए आपके पास डी और लैम्डा में जो थीटा है आपके पास वो कम होना चाहिए, कम नहीं आ पाएगा। तो अच्छा खासा लैम्डा है हमारे पास, तो हम इसको डी साइन थीटा ही यूज करेंगे। तो डेल्टा एक्स अगर डी साइन थीटा है तो डेल्टा फाई क्या हो जाएगा हमारे पास किसी भी पॉइंट पर, that will be equal to 2 pi by lambda into d sine theta, यानी कि 2 pi by lambda into delta x. तो डेल्टा फाई का वैल्यू अगर आ गया तो किसी भी पॉइंट की इंटेंसिटी क्या होगी, आई नेट। मैक्सिमम इंटेंसिटी आपके पास दिख रही है आई नॉट, तो I naught into sine square delta phi by two, delta phi by two का मतलब हो गया pi by lambda into d sine theta. अब आपको इसमें डी का वैल्यू दिया हुआ है 150, यहाँ पर देखेंगे आप ध्यान से, कहीं ना कहीं पे लिखा है ये रहा, और लैम्डा आपका 300 आ गया, तो डी बाई लैम्डा कितना हो जाएगा 1 बाई टू, तो it is will be equal to I naught into sine square pi by two into sine theta. तो जो थीटा अब आपको बोला जाए आप चुपचाप उठा के पुट कर दीजिए। जैसे आप थीटा 30 पुट करेंगे तो थीटा 30 पुट करेंगे तो sine 30 one by two, one by two यानी pi by four, pi by four यानी कि one by root two, one by two का स्क्वायर वन बाई टू, ए सही आ जाएगा। थीटा 0 पुट करेंगे तो साइन 0 पे 0 होते ही ये भी 0 हो जाएगा। सॉरी एक मिनट, सॉरी फॉर्मूला मैंने गलत लिख दिया है यहाँ पर, राइट। फॉर्मूला में आता है cos square delta phi by two, sorry that's the mistake I have done, this should be cos square delta phi by two, I max into cos square delta phi by two. तो साइन 0 पे ये 0 हो जाएगा, कॉस स्क्वायर 0 1 तो आई नॉट आ जाएगा, ये भी सही। थीटा 90 रखेंगे तो cos square pi by two बनेगा, 0 हो जाना चाहिए, गलत हो गया, एंड इट इज कांस्टेंट, ये बात भी गलत है, ठीक है। तो ए और सी सही है इसमें दो, राइट। तो क्वेश्चन नंबर 19, अ, जो है हमारे पास ये पैराग्राफ है 19 से 21, इसकी हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको दे रखा है कि एक स्लिट पे, अ, स्लिट्स पे वाइड एसी में इस तरह से रेज गिर रही है थीटा एंगल पे हॉरिजॉन्टल से, और आपको ये म्यू दे रखा है स्लिट के सामने, अ, स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और टी इसकी थिकनेस है। तो डेल्टा एक्स किसी भी पॉइंट पे क्या हो जाएगा आपके पास, mu minus one into T in minus d sine theta, मतलब इनिशियल पाथ डिफरेंस इनके बीच में वही रहेगा। अभी सेंटर ब्राइट फ्रिंज की बात करें तो सेंटर ब्राइट फ्रिंज के लिए आपके पास डेल्टा एक्स का वैल्यू इनिशियल जो है भाई S one O S two O तो बराबर है, तो जो इससे पहले जो भी आपके पास पाथ डिफरेंस है वो जीरो होना चाहिए। तो इसको जीरो होने के लिए आपके पास आ, कहाँ पे आएगा वो तो इस बात पर डिपेंड करता है कि इन दोनों में से कौन ज्यादा या कौन कम है, तो कहीं पर भी ऑब्टेन होता है क्योंकि डेटा हमारे पास है नहीं, तो will go with D option. Next 20 में क्या बोल रहा है हमसे, 20 में आपसे कह रहा है कि अगर सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज ओ पे आ रहा है तो जो डेल्टा एक्स का वैल्यू था आपके पास mu minus one into T minus d sine theta, ये जीरो जाना चाहिए। तो if it is equal to zero तो हम क्या बोलेंगे, Mu minus one T equal to D sine theta, यानी कि ए ऑप्शन आ गया आपके पास, ठीक है। 21, तो 21 में आपसे कह रहा है कि the phase difference between the waves interfering at fifth minima. तो फर्स्ट मिनिमा पे पाई होता है, सेकंड पे 3 पाई, थर्ड पे 5 पाई, फोर्थ पे 7 पाई, फिफ्थ पे 9 पाई आ जाएगा। तो बस सिंपल, मिनिमा की पोजीशन कहाँ आती है, पाई, और उसके, अ, उसमें आप 2 पाई ऐड करते जाइए, तो पाई के बाद 2 पाई ऐड करते जाइए, आपको नंबर ऑफ मिनिमास आगे मिलते चले जाएँगे, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 की हम लोग बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको क्या रखा है कि double slit, uh, interference pattern is produced on a screen. अब आपको क्या है कि तीन तरह की फिल्म्स हैं, ए बी और सी, इनकी थिकनेस आपको दी हुई है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी आपको दिए हुए हैं। अब यहाँ पे, अ, 1 एंड 2 पे इस सवाल में क्या रखा है कि हम कोई भी फिल्म रख सकते हैं, वो आपको नीचे ऑप्शंस में टेबल में दे रखा है। तो पी पे कौन सा फ्रिंज बनेगा, डार्क बनेगा, ब्राइट बनेगा, कौन से ऑर्डर का बनेगा, वो सब आपको बताना है। तो पहला आपके पास क्या है कि strip B is placed over slit 1। तो स्ट्रिप बी अगर आपके पास स्लिट 1 के ऊपर आप प्लेस करते हैं तो what will happen, strip B का क्या है आपके पास, थिकनेस और ये सब ये है। तो पी पर जो डेल्टा एक्स होगा that will be is equal to mu minus one into T, right. तो mu minus one into T को हम लिखेंगे डेल्टा एक्स की value D Y by D. तो वाई का वैल्यू कितना होगा कि आपके पास वाई मतलब कितना फ्रिंज, अ, ऊपर शिफ्ट हुआ है सेंट्रल मैक्सिमा। तो वाई का वैल्यू हो जाएगा हमारे पास is equal to D into mu minus one into T by small D. अच्छा, अब हम इसको कंपेयर करेंगे किससे, अ, बीटा से। तो बीटा हमारे पास क्या होगा, बीटा का वैल्यू हो जाएगा लैम्डा डी बाई डी। तो लैम्डा हमारे पास इस सवाल में कहीं पे गिवन है क्या, देखते हैं, डेटा मुझे यहाँ पे कहीं दिख नहीं रहा है। चलिए, तो हाँ ये रहा 500 नैनोमीटर। तो y यानी कि बीटा का वैल्यू हो जाएगा हमारे पास lambda into D by D. तो let's say this is equal to, uh, N fringes into lambda D by D, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, डी बाई डी से डी बाई डी कट कर देंगे, क्यों कैलकुलेट करें फालतू में। तो एन का वैल्यू क्या आ जाएगा हमारे पास, कितने फ्रिंजेस शिफ्ट हो रहे हैं, एन का वैल्यू हो जाएगा हमारे पास is equal to mu minus one. Mu कितना है यहाँ पर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 2.5, 2.5 minus one is, uh, 1.5 three by two into thickness. Thickness कितनी है हमारे पास, 1.5 माइक्रोमीटर, यानी कि three by two into ten to the power minus six divided by lambda. Lambda का वैल्यू क्या आ जाएगा हमारे पास, 500 into ten to the power minus nine, यानी कि फाइव, अ, ऐसे सकते हैं point five into ten to power minus six. तो point five into ten to power minus six हो जाएगा one point five into one point five upon point five. Ten की पावर माइनस सिक्स कट जाएगा तो ये आ जाएगा three into one point five four point five. N बराबर फोर पॉइंट फाइव, यानी कि y का वैल्यू हो गया 4.5 ऑफ बीटा। 4.5 बीटा का मतलब कौन सा फ्रिंज, 0.5 बीटा पे फर्स्ट डार्क फ्रिंज, 1.5 बीटा पे सेकंड ब्राइट फ्रिंज, तो 4.5 बीटा पे क्या आएगा सोच के बताइए, फटाफट सोचिए। Yes, it will be fifth dark fringe. तो ए मैचेस विद आर।
ठीक है, तो इसी तरीके से आपको सवाल और भी करना है। जैसे मान लीजिए आप, आपके पास बी वाला मैं और करके आपको दिखा देता हूँ कि strip A is placed over slit 1 and strip C is placed over slit 2। तो स्लिट 1 आपके पास ऊपर है, यहाँ पर स्ट्रिप ए प्लेस करी है, यहाँ पर स्ट्रिप सी प्लेस करी है। तो क्या हो जाएगा आपके पास डेल्टा एक्स का वैल्यू पी पॉइंट पर delta x will be is equal to mu A minus one into T A minus mu A minus one, sorry mu C minus one into T C, again is equal to N times of beta. ठीक है, फिर से हम एन निकाल देंगे, तो डेटा आपके पास सारा है, एन निकाल दीजिए और सीधा टिक कर दीजिए। सारे क्वेश्चंस इसी प्रकार से करने हैं, just to the calculations part and solve your question. Simple. Question number 23 में आपसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की क्वेश्चन लिखने को बोल रहा है और कुछ कुछ वैल्यूज आपको दी गई है, जैसे फ्रीक्वेंसी दी गई है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम दिया गया है, तो इससे क्या होगा कि इससे स्पीड ऑफ लाइट निकल आएगी वहां पर आपके पास। Wave propagates along the line that lies in the X Y plane, है ना। तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा कि जबकि वेव है वो किधर की तरफ चल रही है, इधर की तरफ एक्स वाई प्लेन में, और that is making angle 30 the X axis. तो आर वेक्टर जो होगा along this will be is equal to R cos 30, यानी कि X I cap plus Y J cap, और एक्स के साथ 30 डिग्री है तो यहाँ पे आप एक्स रूट थ्री लगा सकते हैं, राइट। तो tan thirty one by आ जाएगा, वन बाई रूट थ्री आ जाएगा। तो ई का वैल्यू जाएगा आपके पास E naught cos K dot R minus omega T. K dot R में के का वैल्यू आपको दे ही रखा है, पॉइंटिंग वेक्टर की वैल्यू, राइट। और हाँ, एक चीज़ और आपको बता दें कि यहाँ पर waves polarised along the Z axis, तो आप यहाँ पे के कैप लिख दीजिएगा कि direction of electric fields along K cap. Omega निकालने के लिए आपके पास डेटा है, के डॉट आर के लिए आर वेक्टर मैंने आपको लिख करके दे दिया है, के आपको दिया है, कुछ नहीं करना है, बस वैल्यू पुट कर दीजिए, अब सारे आंसर आ जाएंगे आपके, राइट। तो इक्वेशन फॉर्म हो जाएगी आपकी सीधी सीधी, कुछ नहीं करना पड़ेगा और, राइट। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे। देखिए यहाँ पे देखिए आप इक्वेशन का फॉर्मेट देखिए, ये आ गया ई नॉट, ई नॉट के साथ आपके पास क्या आ जाएगा, ये देखिए two point five four into ten power six metre inverse, ये के डॉट आर मतलब एक्स और वाई दोनों में आएगा। आप रेशियो निकाल के देखिए रूट थ्री आएगा आपके पास, राइट, माइनस ओमेगा टी, और ये के कैप दिख रहा है आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 24 की। यहाँ पे आपको दे रखा है E M cos omega T minus K X. ये सेम क्वेश्चन हम अभी कुछ देर पहले दूसरे क्वेश्चन में कर चुके हैं, फिर से वही सवाल है। एम्पलीट्यूड ऑफ इंड्यूस्ड ईएमएफ पूछा है, क्या किया था हमने वहां पे, ई का आपको दे रखा है E M cos omega T minus K X, right और नॉट, हाँ या ना, ठीक है। तो बी क्या आ जाएगा आपके पास, लेट्स से B naught into cos omega T minus K X, ऐसी कुछ इक्वेशन बन जाएगी। फ्लक्स लिखेंगे हम यहाँ पर बी इंटू ए, और बी इंटू ए से हम निकालेंगे यहाँ पर D phi by D T. क्या निकालेंगे, D phi by D T. तो डी फाई बाई निकालेंगे तो यहाँ पे आएगा B A omega into cos omega T minus K X. तो आपसे क्या पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है आ, इसका एम्पलीट्यूड, इंड्यूस्ड ईएमएफ का एम्पलीट्यूड, तो यहाँ से आप निकाल लेंगे। बी का वैल्यू कहाँ से आएगा, ई बाई सी से आएगा। ई आपको पता है, ई एम, हाँ वैल्यू आपको दे रखी है ना, पॉइंट फाइव मिली वोल्ट है, टेन माइनस लगाना मत भूलिएगा। और वहाँ से आपके पास बी की मैक्सिमम वैल्यू आएगी, एरिया आपका पास लूप का है ही सही, साइड आपको दे रखी है, ओमेगा आपको निकालने के लिए कुछ करना है नहीं क्योंकि आपको फ्रिक्वेंसी सीधी दे रखी है, राइट, ठीक है। चलिए सेम क्वेश्चन है, वैसा का वैसा ही, फॉर्मेट फिक्स है कि ई लिखा है, ई से बी निकालिए, बी से फ्लक्स लिखिए, फ्लक्स से इंड्यूस्ड ईएमएफ निकालिए, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 25 की। तो स्टूडेंट्स अब क्वेश्चन नंबर 25 की हम लोग बात कर लेते हैं कि यहाँ पर आपके पास वाई डी एस ई अपरेटस में जो स्लिट्स के बीच का सेपरेशन है वो आपको थ्री एम एम दिया हुआ है, ठीक है। तो this is three M M, small D का वैल्यू। अच्छा, इस सवाल में जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि इन्होंने विजिबल लाइट को यूज नहीं किया है, they have use the microwaves. तो जो किसी भी पॉइंट पर स्क्रीन पर अगर आप डेल्टा एक्स का लिखते हैं तो that will be is equal to D sine theta, और डी साइन थीटा को आप यहाँ पर डी टेन थीटा नहीं लिख पाएंगे क्योंकि लैम्डा और डी जो है वो कंपेरेबल नहीं है। तो डी टेन थीटा लिखने की आ, कोशिश मत करिएगा और बीटा का फॉर्मूला यूज करने की कोशिश मत करिएगा। तो delta x for maxima should be equal to N lambda, क्योंकि सवाल में जो हमसे बात हो रही है वो फर्स्ट मैक्सिमा की हो रही है, वो डिस्टेंस आपको बताना है और कितने मैक्सिमा स्क्रीन पर आ सकते हैं वो भी आपको बता के बत, आ, देना है। तो डी साइन थीटा बराबर एन लैम्डा से साइन थीटा कितना हो जाएगा हमारे पास, N lambda by D. For first maxima अगर मैं बात करूं तो एन का वैल्यू वन रख दें, तो एन का वैल्यू अगर मैं वन रखता हूं तो यहां पर साइन थीटा की वैल्यू जाएगी lambda by D. What is lambda, what is lambda, lambda is one M M, D is three M M, तो it is will be equal to one by three. Sine theta आपके पास वन बाई थ्री आ गया। तो what will be the value of tan theta, क्योंकि मुझे वर्टिकल डिस्टेंस चाहिए ये वाला वाई और ये डी मुझे पता है, तो tan theta equal to Y by D use करने के लिए टेन थीटा चाहिए मुझे। ये थीटा हो गया मेरे पास, ये वन, ये थ्री, ये हो जाएगा रूट एट, तो tan theta is equal to one by root eight is equal to यहां से कितना हो जाएगा वाई बाई डी, तो y is equal to D by root eight यानी कि D by two root two, और डी का वैल्यू आपको दे रखा है स्क्रीन की दूरी इक्वल टू वन मीटर, तो वन यानी कि hundred centimetre by two into one point four one four, right. या एक काम कर लेते हैं, इसको रैशनलाइज करके यूज कर लेंगे हम लोग, ठीक है, या इसको रूट टू ही रहने दो, तो this will be is equal to hundred by two fifty by one point four यानी कि रूट टू बाई टू, तो ट्वेंटी फाइव रूट टू कर लीजिए। सॉल्व करने में थोड़ी सी आसानी रहेगी, डिवाइड करने से ज़्यादा मल्टीप्लिकेशन थोड़ा सा आसान रहेगा वन पॉइंट फोर वन फोर से, और नियरली आपके पास वन पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करते हो तो पैंतीस सेंटीमीटर के आसपास आ जाएगा। थोड़ा सा पॉइंट में और आगे आप बढ़ सकते हैं, पर दो डिजिट तक थर्टी फाइव सेंटीमीटर आएगा, बाकी आप चेक कर लेंगे। नाउ अब हमसे एक और चीज पूछी गई ना, also find total number of maxima on the screen. तो साइन थीटा की वैल्यू आपके पास वन से कम होनी चाहिए, लेस देन इक्वल टू वन, तो N lambda by D less than equal to one से एन की value should be less than equal to D by lambda. तो n less than equal to d by lambda, d by lambda का मतलब हो गया आपके पास, अ, 3, तो n less than equal to 3। अब अगर साइन थीटा 1 है, अगर आप इक्वल वाली पॉइंट की बात करेंगे तो साइन थीटा अगर 1 है तो थीटा 90 होगा, 90 का मतलब एकदम पूरा ऊपर, भाई वहाँ तो स्क्रीन है ही नहीं ना, स्क्रीन आपके पास एक लिमिटेड रीजन तक होगी, इन्फाइनाइट तक हो नहीं सकती, क्योंकि सवाल में पूछा गया है ऑन द स्क्रीन, तो स्क्रीन यानी प्रैक्टिकल सॉल्यूशन की बात करेंगे। थीटा 90 एक आपके पास हाइपोथेटिकल सॉल्यूशन होता है, उसकी बात हम लोग नहीं करेंगे। तो आंसर होगा हमारे पास, अ, 3 में से एक कम कर दी, 2 ऊपर आएँगे, तो n बराबर 1, n बराबर 2, ये 0, इधर 1, इधर 2, जैसा ऊपर वैसा नीचे, तो कितने हो गए 1 2 3 4 5, total of 5 maximas will be observed on the screen, right. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 26 की, 25 तो हो गया हमारा, ओके यहां से चेंज होगा, ओके तो क्या है, in Young's experiment the source is red light, तो रेड लाइट, uh, रेड लाइट का आपके पास यहाँ पे सोर्स है, और when a thin glass plate of refractive index 1.5 at this wavelength is put in the path of one of the interfering beams, तो अगर हम बात करें तो क्या कर रहा है, यहाँ पर एक म्यू और थिकनेस इसकी टी है, इसको आपने यहाँ पे रख दिया एक, आ, स्लैब को, तो हमसे ये कह रहा है कि जो शिफ्टिंग है सेंट्रल मैक्सिमा की, uh, that shifts by five fringe, uh, five fringes या 5 ब्राइट फ्रिंजेस, तो डेल्टा एक्स का value is equal to mu minus one into T is equal to D Y by capital D. अच्छा, वाई का वैल्यू आपके पास कितना है यहाँ पर, वाई का वैल्यू हो जाएगा हमारे पास will be is equal to 5 times of fringe width यानी कि लैम्डा डी बाई डी, तो डी बाई डी से डी बाई डी कैंसिल हो जाएगा और mu minus one into T का वैल्यू आ जाएगा आपके पास कितना, 5 लैम्डा। लैम्डा हमें कितना दिया है रेड लाइट का, seven into ten to minus seven, तो seven into five fourteen into ten to the power, uh, seven into five sorry thirty five into ten to the power minus seven, और यहाँ से आएगा आपके पास mu minus one. What is mu? Mu is 1.5 यानी 0.5 इंटू थिकनेस। क्या मेरे पास यहाँ से थिकनेस, थिकनेस आ गया सीधा 0.5 और ये 35 कितना हो जाएगा आपके पास 70 इंटू टेन टू माइनस सेवन, टी का वैल्यू हो जाएगा आपके पास 7 into ten to the power minus six metre, right. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या कह रहा है, find the thickness of the plate, ये तो हो गया। When the source is now changed to green light of wavelength 5 into 10 to the minus 7, wavelength को आपने चेंज कर दिया है। The central fringe, fringe, uh, shifts to a position initially occupied 6th bright fringe. तो ग्रीन लाइट के लिए हम प्रोसेस को दोबारा करेंगे और mu minus one into thickness की वैल्यू हम कर देंगे is equal to 6 lambda, मतलब y की जगह पे 6 लैम्डा यानी कि 6 times of lambda d by d, right, हाँ या ना। तो mu minus one into T बराबर 6 लैम्डा आपने कर दिया, आपका काम खत्म, राइट। तो यहां से आपसे क्या पूछा है इस केस में, uh, without, uh, the plate. फिर क्या बोला, final refraction glass for the green light. तो यहाँ पर आप, अ, म्यू निकाल लीजिए, थिकनेस वही वाली यूज करनी है और म्यू आपको नया निकाल लेना है, तो आपका फिर से आंसर आ जाएगा। क्या होगा, म्यू माइनस वन बराबर सिक्स लैम्डा बाई टी, तो म्यू का value one plus six lambda by T. Lambda भी आपके पास है, टी भी आपके पास है। एक और चीज क्या पूछी गई है, also estimate the change in fringe width due to change in wavelength. सबसे आसान पार्ट ये है, चेंज इन वेवलेंथ की वजह से lambda one D by D minus lambda two D by D, yes और नो। तो lambda one minus lambda two into D by D, lambda one आपको पता है, लैम्डा टू आपको पता है, कैपिटल डी स्मॉल डी आपको दे ही रखे हैं, उनको यूज करिए, आपका आंसर आ जाएगा सीधा सीधा। बहुत आसान सा सवाल है, कुछ टफ चीज नहीं है इसमें, राइट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 26 के बाद 27 पे। तो क्वेश्चन नंबर 27 आपसे क्या कह रहा है, डायग्राम आपको दे रखा है, है ना। तो यहाँ पर आपको दे रखा है, अ, वेसल है एबीसीडी, इसकी विड्थ 10 सेंटीमीटर है एंड, uh, यहाँ पे आइडेंटिकल ग्लास प्लेट्स है, तो आइडेंटिकल ग्लास प्लेट से आपने इसको स्लिट्स को सील कर रखा है, तो इससे कोई फेज डिफरेंस नहीं आएगा, एक्स्ट्रा कोई पाथ डिफरेंस नहीं आएगा क्योंकि आइडेंटिकल है। तो जैसा बिहेवियर एस वन पे प्लेट शो करेगी वैसा बिहेवियर एस टू पे शो करेगी। अब हमसे क्या कह रखा है कि जो सोर्स है वो सोर्स आपके पास यहाँ से 2 मीटर पीछे और 40 सेंटीमीटर पे लिखा हुआ है। तो फर्स्ट क्वेश्चन इज कि calculate the position of central bright fringe on the outer other wall C D. तो जहाँ सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज होता है वहाँ पे क्या होता है कि ये रे और ये रे, और अगर यहाँ पे तक देखें तो एस वन तक जाने वाली रे ज्यादा चली है, फर्दर एस टू वाली को ज्यादा चलना पड़ेगा, तो आपके पास ऐसा कुछ बनेगा डायग्राम। अब मैं मान लेता हूं कि यहां से मेरे पास this is, uh, this distance is D, तो यहां तक जो पाथ डिफरेंस ये अल्फा के हिसाब से मान लेता हूं डी साइन अल्फा आएगा, राइट। और इधर की तरफ अगर आपके पास थीटा है तो ये जो पाथ डिफरेंस आएगा that will be D sine theta. तो जितना आपके पास ऊपर वाली रे यहाँ पे ज्यादा चली है उतना ही आपके पास नीचे वाली रे इधर की तरफ ज्यादा चलनी चाहिए, राइट। तो आप लिखेंगे डी साइन अल्फा बराबर डी साइन थीटा, तो साइन अल्फा बराबर साइन थीटा, तो थीटा बराबर अल्फा आ गया। अब अल्फा मैं निकाल सकता हूं यहां से, कैसे निकाल सकता हूं, ध्यान से देखिए, टेन अल्फा, ध्यान से देखिएगा, ये वाला देख रहे हैं आप, ट्राइंगल देख रहे हैं, तो ये हाइट कितनी 40 सेंटीमीटर, ये है 2 मीटर, तो टेन अल्फा का वैल्यू 40 सेंटीमीटर अपॉन 2 मीटर यानी कि 40 सेंटीमीटर अपॉन 200 सेंटीमीटर यानी कि वन बाय फाइव। अब टेन अल्फा वन बाय फाइव है तो टेन थीटा भी वन बाय फाइव होगा। हाइट चाहिए आपको ये वाली एच, तो tan theta is equal to one by five is equal to H by, ये डिस्टेंस कितना है मेरे पास 10 सेंटीमीटर, तो एच का वैल्यू 2 सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है, first part of the question solve हो गया। सेकंड पार्ट क्या पूछ रहा है, now a liquid is poured into the vessel and filled up to OQ, यहां तक फिल कर दिया आपने। अब वो लिक्विड क्या करेगा, यहां पे एक एक्स्ट्रा पाथ डिफरेंस लाएगा इस वाले, इसके लिए, सामने वाले के लिए, राइट। तो यहां पे जो एक्स्ट्रा पाथ डिफरेंस, मतलब इट इज जस्ट लाइक कि हम इसके सामने स्लैब रख दे रहे हैं, ठीक है, और थिकनेस कितनी है उसकी, 10 सेंटीमीटर की थिकनेस है, हाँ ये ना, अरे बोलो सही है ना? तो अब हम क्या करें, क्या करें बताइए? तो mu minus one into T उसकी वजह से एक्स्ट्रा आएगा, और वो म्यू माइनस वन टी जो यहाँ से एक्स्ट्रा आ रहा है that will be equal to D sine alpha. क्यों? क्योंकि जो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज जो है वो क्यू पे आ गया, तो equal to D sine alpha. तो जो ये डी साइन थीटा का फेज डिफरेंस था गायब हो गया, लेकिन जो फेज डिफरेंस आ रहा है किसकी वजह से आ रहा है, इसकी वजह से आ रहा है। अब आप यहाँ से म्यू निकाल लीजिए, डी पता है, अल्फा पता है, टी पता है, आंसर आ जाएगा। ठीक है, चेक कर लीजिए फटाफट से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं फिर अब 27 के बाद, है ना। तो 28 नंबर सवाल हमसे क्या कह रहा है कि radio waves are coming at angle alpha to the vertical, यहाँ पे आपको दिख रहा है, और रिफ्लेक्शन से होकर के ऊपर यहाँ पे रडार पे जा रही है। What should be the height of antenna from the water surface, यहाँ पे जो नीचे है ये वाटर सरफेस है, so that it records the maximum intensity. तो देखिए हम यहाँ पर रे डायग्राम बनाते हैं कि किस तरीके से रेज आ रही हैं। मान लेते हैं कि यहाँ पर एंटीना है और इसको हम सरफेस मान लेते हैं, इस वाली, इसी वाली लाइन को, यहाँ से रे आ रही है और ये ऐसे जाएगी, तो एक रे तो ऐसे टकरा के गई है, दूसरी रे इस पर देखो, एक रे ये दिखा रखी है, एक रे दिखा रखी है, तो एक रे आपके पास ये आ रही है। आपको इन दोनों पैरेलल रेज के बीच में लिखना है पाथ डिफरेंस, और ये पाथ डिफरेंस कर देंगे हम इक्वल टू एन लैम्डा, ताकि मैक्सिमा आ जाए। तो यहाँ पे आ, हम क्या करेंगे, इस पर डालेंगे परपेंडिकुलर। ये हाइट आपको दे रखी है कितनी, चलिए इसी से लगा देते हैं, एच है, और एंगल आपको ये अगर अल्फा दे रखा है तो ये भी अल्फा और ये भी अल्फा, तो ये लेंथ लेंथ कितना आ जाएगा, ये वाला, ये slant length equal to H by cos alpha, और ये कितना आ जाएगा हमारे पास, H by cos alpha multiplied by component लेंगे इसका तो कॉस टू अल्फा, राइट। तो टोटल पाथ डिफरेंस क्या हो जाएगा हमारे पास, डेल्टा एक्स का value H by cos alpha plus H by cos alpha into cos two alpha, और लैम्डा बाय टू ऐड करना मत भूलिएगा, extra path difference due to the reflection. First maxima के लिए इसको हम करेंगे लैम्डा, क्योंकि हमसे एच की मिनिमम वैल्यू पूछी है। टू लैम्डा करेंगे तो एच ज्यादा चाहिएगा, थ्री करेंगे तो और ज्यादा चाहिएगा, फोर करेंगे तो और ज्यादा चाहिएगा, तो मिनिमम के लिए लैम्डा रख देते हैं, ठीक है। तो एच बाय कॉस अल्फा को कॉमन ले लीजिए, अंदर बच जाएगा one plus cos two alpha is equal to lambda by two, lambda minus lambda by two, lambda by two हो गया। तो one plus cos two alpha is two cos square alpha, तो H by cos alpha into two cos square alpha is equal to lambda by two, तो एच बराबर lambda by four cos alpha आ जाएगा यहाँ से, राइट। देखिए मैच करिए, सही है। चलिए बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 28 के बाद 29 आएगा, राइट। 29 में आपके पास क्या दे रखा है, लेट्स डिस्कस। तो ये है prism has an angle of prism A equal 30 degree, thin film is coated on the face AC as shown in the figure. Light of wavelength 550 nanometre is incident on the face AB at 60 degree. तो यहाँ पर आपके पास 60 डिग्री का इंसिडेंस बनेगा। तो हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ये आपको दे रखा है 30 डिग्री, तो आर निकाल लेते हैं यहाँ का आर वन। तो आर वन का वैल्यू क्या आएगा हमारे पास, that will be is equal to One into sine sixty equal to mu कितना है, root three into sine R. तो रूट थ्री बाई टू बराबर root three into sine R, इसको आर वन बोल देते हैं। तो साइन आर वन आपके पास कितना हो गया, वन बाई टू, तो आर वन का वैल्यू थर्टी डिग्री हो जाएगा। अब आर वन अगर थर्टी डिग्री है और ए आपका थर्टी है, तो R one plus R two क्योंकि ए होता है तो आर वन और ए तो बराबर आ गया, तो आर टू का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आर टू का वैल्यू जीरो मतलब यहाँ पे जीरो एंगल ऑफ इंसिडेंस है तो जीरो पे बाहर निकल जाएगी रे, तो एंगल ऑफ इमरजेंस जीरो आ जाएगा। एक और सवाल पूछा है, the minimum thickness of the film for which the emerging light is of maximum possible intensity. तो देखिए बेसिकली क्या होगा कि जब रे इस पे गिरेगी तो एक पार्ट तो इसका यहां से रिफ्लेक्ट होकर सीधा बाहर निकल जाएगा, लेकिन एक पार्ट रिफ्लेक्ट होकर के फिर वापस इधर रिफ्लेक्ट होकर के फिर बाहर जाएगा। तो ये जो रे है जो रिफ्लेक्ट होकर के आई कितना चली, टी प्लस टी, कितना एक्स्ट्रा चली है, टू टी, लेकिन म्यू मीडियम में चली तो एक्स्ट्रा कितना लगा, टू म्यू टी बराबर एन लैम्डा। देखो यहां से यहां तक इसको काउंट नहीं करेंगे क्योंकि तो दोनों चली है, एक्स्ट्रा ये वाली रे कितना चली, T plus T two T, तो two mu T for the medium equal to N lambda optical path length के हिसाब से, तो टी बराबर N lambda by two mu. अब आपको टी का मिनिमम वैल्यू चाहिए तो लैम्डा बाई टू म्यू रख देंगे फॉर टी मिनिमम, क्योंकि एन का वैल्यू वन पुट करना पड़ेगा। तो लैम्डा आपको दे रखा है, म्यू आपको दे रखा है। What is the value of lambda? Lambda का वैल्यू कितना है भाई सवाल में, 550 नैनोमीटर, राइट। तो टी इज इक्वल टू 550 ten to power minus nine upon two mu, mu दे रखा है टू पॉइंट टू, इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। तो फाइव बाई फोर, ठीक है, वन ट्वेंटी फाइव नैनोमीटर आपका आंसर आ रहा है, राइट, सही है ना? ठीक है बच्चे, तो ये ट्वेंटी नाइन भी हो गया आपका।